Hello good evening everyone, स्वागत है एक और नए वीडियो में। और आज का वीडियो काफ़ी यूनिक होने वाला है, तो आप लोग इस वीडियो को कम से कम लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी एक बहुत यूनिक और बहुत नया कॉन्सेप्ट आपको हम शेयर करने वाले हैं। और ये टोटली जो है हमारे चैनल के आ, मतलब हमारे चैनल पे जो भी हम लोग पोस्ट करते हैं उससे थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। तो अभी तक अभी तक बहुत सारे अच्छे अच्छे स्ट्रैटेजी जो है वो यूट्यूब पे हम शेयर कर चुके हैं, ठीक है। और जिसमें से मैक्सिमम जो है वो नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज हैं और एक दो डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी हम लोग शेयर किए हैं और डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि अभी तक जितने भी स्ट्रैटेजीज हम लोग डिस्कस करते हैं वो नॉन डायरेक्शनल ही करते हैं और नॉन डायरेक्शनल ट्रेडर आप भी हैं, हमको भी पता है। लेकिन क्या है कि नॉन डायरेक्शनल में हम लोग तो एक्सपर्ट हैं ही, मतलब एक्सपर्ट तो नहीं बोलेंगे लेकिन डिसेंट है, मतलब मोर देन एवरेज है, ठीक है। मतलब नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज एक दो मास्टर करके और फ्यू ईयर्स से हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज होते हैं ना, उनका भी हम लोग को नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसका नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। आज से तीन साल पहले डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज हम करते थे जो टोटली चार्ट बेस पे रहता था और उसमें हमें प्रॉब्लम्स यही होता था, दो प्रॉब्लम्स होते थे। पहला एक्यूरेसी, ठीक है, कि जो स्ट्रैटेजी हम लोग यूज़ कर रहे हैं चार्ट में उसका एक्यूरेसी अच्छा नहीं होता था। और दूसरा प्रॉब्लम होता था लॉसेज, ठीक है। लॉसेज का क्या प्रॉब्लम था कि अगर आ, हमारा व्यू अगर गलत हो जाता है तो उस केस में हमारा जो लॉसेज था वो बहुत ज़्यादा हो जाता था और जब हमारा व्यू सही होता था तो प्रॉफिट हमारा बहुत कम होता था, ठीक है। तो ये हमारा दोनों डिसएडवांटेज था। अब आज की वीडियो में यही दोनों चीज़ों पर हम बात करने वाले हैं। एक आप लोग को स्ट्रैटेजी बताएंगे, ठीक है, जिससे हम लोग एक डायरेक्शनल व्यू बनाना सीख जाएं कि मार्केट में वीकली मार्केट किधर जा सकता है, मंथली मार्केट किधर जा सकता है, उसका व्यू बनाना एक आप लोग को सिखाएंगे। दूसरा चीज़, आप हमारा जो व्यू अगर गलत होता है तो उस केस में हमारा जो लॉस है वो मिनिमम कैसे रहे या फिक्स्ड लॉस कैसे रहे, ठीक है, वो हम लोग सीखेंगे। तो ये तो खैर पहले वीडियोस में भी बता चुके हैं, ठीक है। तो मेन हमारा डायरेक्शनल एक्यूरेसी कैसे बनाना है, डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी कैसे बनाना है, वो हम लोग आज सीखेंगे, ठीक है। और अगर हम लॉस को फिक्स कर देते हैं डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज में और प्रॉफिट को हम लोग कम से कम one is to three risk reward बना देते हैं, one is to three, one is to four, तो हम लोग ईजिली डायरेक्शनल में अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फिर नया कॉन्सेप्ट। और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और कुछ लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे, जैसे कल तक वर्कशॉप में राखी कूपन जो है वो कल तक के लिए ही वैलिड था, ठीक है। तो आज लास्ट दिन आ, मतलब एक और दिन वो कूपन को वैलिड करने के लिए रिक्वेस्ट कर रहे थे, तो हम आज फिर से आज लास्ट डे के लिए हम इस कूपन को फिर से हम ओपन कर दिए हैं। और अब ये हमारा वर्कशॉप है सेवन सितंबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। इसमें इसका पूरा डिटेल्स प्लस इसके साथ कम्युनिटी भी हमारा होता है, वो सब आप लोग डिटेल्स आके पढ़ना चाहते हैं तो वेबसाइट पे आके पढ़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक है। और अगर आप सीरियस होंगे Option Selling को लेके तो आप लोग इनरोल भी कर सकते हैं, राखी का कूपन भी आज के लिए वैलिड होगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट समझिएगा। अगर सपोज़ कीजिए हम स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, ठीक है, तो स्ट्रैटेजी हम अगर बना रहे हैं तो मान के चलिए कि हम एक वीकली स्ट्रैटेजी बनाना चाहते हैं जिसमें हम, मेरा व्यू है कि बैंक निफ्टी जो है वो बुलिश रहने वाला है, ठीक है। ये व्यू हम बना दिए। अब व्यू कैसे बनाना है वो अभी आपको सिखाएंगे, पहले एक बेसिक आइडिया आपको स्ट्रैटेजी का दे देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम सपोज कीजिए बाई कर लिए, यहाँ से 200 पॉइंट 300 पॉइंट सेल कर दिए, फिर से 300 पॉइंट सेल कर दिए और यहाँ से फिर से 300 पॉइंट बाई कर लिए। तो ये हमारा एक वीकली एक्सपायरी का स्ट्रैटेजी बन गया। हम लोग यहाँ पे वीकली एक्सपायरी चूज़ कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ से, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट एक्सपायरी कल ही है तो कम से कम हम लोग को पाँच छः दिन तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रैटेजी जो है वो बन गया। अब इसमें रिस्क रिवॉर्ड जो है वो बहुत मैटर करता है। इसमें हमारा रिस्क जो है वो थ्री परसेंट एंड इसमें हमारा जो रिवॉर्ड है वो टेन परसेंट, ठीक है। अगर हम टेन परसेंट का हाफ भी अचीव करते हैं तो फाइव परसेंट के आसपास हमारा मिलेगा। तो वीकली वीकली के हिसाब से तीन परसेंट का हम लोग रिस्क ले रहे हैं और पाँच परसेंट का प्रॉफिट ले रहे हैं, ठीक है। फिर भी अगर हम बात करें तो ये स्ट्रैटेजी थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि हमारा जो रिस्क है वो थ्री परसेंट है, ठीक है। तो थ्री परसेंट जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग और कौन सा तरीके से कर सकते हैं, कहने का मतलब है ना कि डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी इस पर का कमी नहीं है, कमी नहीं है, कमी है हमारा कि कैसे हम डायरेक्शनल का एक व्यू बनाएं, ठीक है, उसका कमी है। तो इसका कमी नहीं है, इसके पीछे आप लोग मत पड़िएगा। इस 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 स्ट्रैटेजी के जगह पे आप कोई भी स्ट्रैटेजी यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ हम लोग को चाहिए कि हमारा जो रिस्क है वो फिक्स होना चाहिए, ठीक है, और हमारा रिवॉर्ड है वो कम से कम वन टू थ्री हम लोग को मिलना चाहिए, ताकि हमारा अगर एक्यूरेसी फिफ्टी परसेंट भी हुआ तो हम बहुत अच्छा प्रॉफिट उसमें कमा पाएँ, ठीक है। तो इसमें हम लोग दो तीन चेंजेस करने का ट्राई करते हैं।
ठीक है, दो तीन चेंजेस करके ट्राई करते हैं कि क्या इसका प्रॉफिट जो है वो हम लोग इंक्रीज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसको हटाते हैं। एक तो वो तरीका हो गया, अगर थ्री परसेंट रिस्क आपके लिए अच्छा है तो उसमें रेंज भी अच्छा था और हम लोग वहाँ से ट्रेलिंग भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाला बात नहीं है, ठीक है। अगर हम लोग को थोड़ा सा और रिस्क डिफाइंड स्ट्रेटजी चाहिए तो ये भी डिसेंट स्ट्रेटजी है, फोर परसेंट का रिस्क और फोर परसेंट का प्रॉफिट। इसमें अगर हम्म, इसमें वन इस टू वन ही मिल रहा है। थोड़ा सा हम लोग रेशियो चेंज करके देखते हैं। अगर हम लोग रेशियो चेंज करेंगे तो क्या होगा, थोड़ा सा इसको दूर करते हैं, ठीक है, तो वन इस टू वन ही मिल रहा है। फिर से रेशियो चेंज करते हैं, two is to five is to three करते हैं, ठीक है, तो इसमें भी वन इस टू वन ही मिल रहा है। तो इस तरीके के स्ट्रैटेजीज में जनरली वन इस टू वन ही मिलता है, ठीक है। ये अगर हम बात करें, ठीक है, वन मिल रहा है, तो ये सबसे सेफेस्ट आप बोल दिए, क्योंकि इसमें देखिए रिस्क जो है वीकली वो 1.7% का है और रिवॉर्ड भी 1.7% के आसपास है। तो ये रिस्क रिवॉर्ड वाइज बहुत कम रिस्क और कम प्रॉफिट। इससे पहला जो एग्जांपल लिए थे उसमें ज़्यादा प्रॉफिट और ज़्यादा रिस्क, ठीक है। इससे भी बहुत सारे अदर अल्टरनेटिव्स हैं, ठीक है, वो आप लोग आ, आ, वो आप लोग थोड़ा सा उसमें ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग ज़्यादातर इस पर बात करने वाले हैं, इसीलिए हम इस टॉपिक को जो है आप लोग को आइडिया लग गया होगा, बस इसका आइडिया हमको देना था, ठीक है। इस इस टॉपिक पे हमको डिटेल में बात नहीं करना था, इस इस पे डिटेल में हम लोग पहले बात कर चुके हैं वीडियोज़ में, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि व्यू कैसे बनाना है, ठीक है। तो एक कॉन्सेप्ट के बारे में आपको हम पहले बता देते हैं, ठीक है। वो कॉन्सेप्ट को हम लोग बोलते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग थोड़ा सा प्राइस एक्शन भी यूज़ करेंगे, थोड़ा सा हम लोग एसएमसी भी यूज़ करेंगे, ठीक है। आ, ये नया कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो एसएमसी से हम लोग यूज़ करेंगे सिर्फ order blocks, order blocks use करेंगे, ठीक है, और फेयर वैल्यू गैप यूज़ करेंगे, ठीक है। नाम पे जाने का ज़रूरत नहीं है, हम आपको एग्जैक्टली करना क्या है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो सपोज कीजिए हमारा जो एनालिसिस होगा वो आवरली कैंडल पे होगा। बैंक निफ्टी का आ, हम लोग बैक टेस्टिंग करेंगे। निफ्टी से बेटर बैंक निफ्टी काम करता है। हम जब टेस्ट कर रहे थे तो ये हमको ये ऑब्जर्व हुआ कि बैंक निफ्टी बेटर काम करता है। आवरली टाइम फ्रेम पे हम लोग एनालिसिस करेंगे और हमारा कैंडल्स को देखना है, ठीक है। कैंडल्स को कैसे देखना है, हमारा सपोज कीजिए एक कैंडल ऐसा बना, ठीक है, और दूसरा कैंडल ऐसा बना, ठीक है, तीसरा कैंडल ऐसा बना। तो जनरली सारे कैंडल्स के विक्स होते हैं, ठीक है, इस तरीके का विक्स बन गया, ठीक है। तो अगर हमारा इस तरीके का कैंडल्स बनता है तब तो हम लोगों को कुछ नहीं करना, ठीक है। लेकिन ये जो कैंडल है ये ऐसे ना बन के, सपोज कीजिए इसको हम इरेज करते हैं और ये जो कैंडल है ये ऐसे ना बन के इस तरीके का बन जाए, मतलब इस तरीके का बन जाए, ठीक है, और ये इस तरीके का बन जाए, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि प्रीवियस एग्जाम्पल में जो जो हमारा थर्ड कैंडल का, जैसे हम लोग इसको फर्स्ट कैंडल बोलेंगे, इसको सेकंड, इसको थर्ड, थर्ड कैंडल का जो हाई लो है, फर्स्ट कैंडल का जो हाई लो है, ठीक है, थर्ड कैंडल का हाई लो और फर्स्ट कैंडल का हाई लो, ठीक है, मतलब बात करें तो थर्ड कैंडल का लो और फर्स्ट कैंडल का हाई, ठीक है, अगर इन दोनों में गैप बच जा रहा है, ठीक है, गैप बच जा रहा है, इसी को हम लोग फेयर वैल्यू गैप बोलते हैं और हम लोग सिर्फ इसको ऑर्डर ब्लॉक्स जैसा डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें एस जिसको एसएमसी का नॉलेज है तो उसमें देखिए ऑर्डर ब्लॉक्स बहुत तरीके से बनते हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग सिर्फ यही चीज़ को हम लोग यहाँ पे प्रेफर करने वाले हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग को आइडिया लगाना है कि निफ्टी और बैंक निफ्टी अगले वीक में बुलिश हो सकता है या बेरिश हो सकता है, ठीक है, और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो हम लोग उतना डिटेल में नहीं जाएंगे, हम लोग एक सिर्फ स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, ठीक है, नथिंग एल्स। तो ये अगर गैप हमको मिले तो हम लोग उसको ऑर्डर ब्लॉक बोलेंगे या उसमें फेयर वैल्यू गैप इसको बोलते हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग उसको ऑर्डर ब्लॉक ही बोलेंगे। चलिए, ठीक है। तो अगर सपोज कीजिए कि कैंडल्स हमारा कैंडल्स हमारा ओवरलैप कर गया, ठीक है, तो वो बीच में गैप बनेगा ही नहीं। अब जब बीच में गैप बनेगा ही नहीं तो हमारा वो स्ट्रैटेजी जो है वो सॉरी हमारा जो एंट्री है उसके बेसिस पे नहीं होगा। अब ये जो गैप बनता है ना, ये गैप जो है वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करता है, ठीक है। अब एंट्रीज कैसे लेना है वो हम आपको डिस्कस करेंगे। तो इतना तो आप लोग समझ गए कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है, ठीक है। अब हम लोग इसी स्ट्रैटेजी को क्यों फोकस कर रहे हैं, देखिए हम आपको रिवर्सल स्ट्रैटेजीज भी बता सकते थे, ठीक है, लेकिन हम लोग हम इस स्ट्रैटेजी बताने का मोटिव क्या है कि हम लोग को डायरेक्शन जो है मार्केट का उस डायरेक्शन में चलना है, ठीक है। हमारा जो डायरेक्शन है मार्केट का उस डायरेक्शन में चलना है, ठीक है। तो सपोज कीजिए मार्केट बुलिश है इस तरीके से, यहाँ पे क्या होता है कि एक बहुत लंबा कैंडल बनाता है, ठीक है, और यहाँ पे गैप दे देता है, तो ये हमारा हो गया ऑर्डर ब्लॉक, ठीक है। अब प्राइस जो है वो इसको ब्रेक करके ऊपर चला जा चुका है पहले ही, वापस से ये जब यहाँ पे आएगा तो हमारा वापस से यहाँ पे हम लोग को फिर छोटे टाइम फ्रेम पे जाके चेक करना है कि यहाँ से रिवर्सल आ रहा है क्या, वो कैसे देखना है वो आपको बताएंगे, ठीक है। और फिर यहाँ से रिवर्सल पे हमको ट्रेड लेना है, ठीक है। इसका मतलब हम ओवरऑल मार्केट के ट्रेंड में ही ट्रेड ले रहे हैं, लेकिन हम लोग एक परफेक्ट टाइम पे ट्रेड्स बना रहे हैं, ठीक है। इसका अपोजिट आप कर देंगे तो वो हमारा बेरिश साइड का ट्रेड बन जाएगा, ठीक है, सिंपल। अब हम लोग चार्ट पे देखते हैं, ठीक है। अब चार्ट जो बन चुके हैं उन पे देखने का कोई लॉजिक नहीं होता कि आप चार्ट बन चुके हैं उसके बाद आप उस पर दिमाग लगा रहे हैं कि ऐसा हुआ ऐसा हुआ, ठीक है। पहले हम एक दो एग्जांपल रिसेंट का दे देते हैं, फिर पास्ट में हम लोग रिप्ले रिप्ले फीचर यूज़ करके और हम लोग लास्ट में जाके हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा एक फीचर है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहीं से स्टार्ट करते हैं रिप्ले फीचर यूज़ करने का, ठीक है। ये ऑर्डर ब्लॉक जो है वो हम अभी हटा देते हैं, ठीक है। अभी जैसे जो ट्रेड्स, अभी जैसे एक ट्रेड्स एक ट्रेड चल रहा है मेरा, ठीक है, वो इसी बेसिस पे चल रहा है, लगभग वन परसेंट के आसपास इसमें प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखते हैं रिप्ले करके, रिप्ले जो स्पीड है वो हम लोग ज़ीरो पॉइंट टू रखे हैं, क्योंकि जब कैंडल्स बन जाते हैं तब तो दिमाग लगाना बहुत ईजी होता है, लेकिन जब कैंडल्स नहीं बने हैं तभी हम लोग को प्रॉब्लम होता है, ठीक है। चलिए तो आ, और पहले अगर हम स्टार्ट करना चाहें तो और पहले स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा एग्जाम्पल्स हम इसमें लेंगे उतना आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग <clears throat> यहीं से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर पहले का भी देखेंगे थोड़ा देर, ठीक है। चलिए, तो अभी क्या हुआ है मार्केट में, प्राइस जो है वो ध्यान से समझिएगा, इस वीडियो को इसलिए बोल रहे हैं कि पूरा देखिएगा। प्राइस जो है वो हमारा कहीं से भी कि, किसी तरह से मूव किया, हम लोग को अब यहाँ से फोकस करना है। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट कैंडल ये, सेकंड कैंडल ये, थर्ड कैंडल ये, ठीक है। अब इसमें ये जो स्ट्रैटेजी हम बता रहे हैं ना, इसका ऐसा नहीं है कि 80% 90% एक्यूरेसी होगा, ठीक है। इसमें आप और इंडिकेटर्स ऐड करके और प्राइस एक्शन ऐड करके आप उतना एक्यूरेसी बना सकते हैं, लेकिन ये जो हम अभी बताने वाले हैं इसको मोर एज ए आइडिया लीजिएगा, ठीक है। इस आइडिया में अगर आप खुद का कोई इंडिकेटर ऐड करके और एक्यूरेसी बढ़ा देते हैं तो फिर वो और अच्छा बात है, ठीक है। क्योंकि अब सपोज़ कीजिए कि हमारा इसमें 50% भी एक्यूरेसी अगर आता है तो हम लोग जो स्ट्रैटेजी यूज़ करने वाले हैं, जैसे एग्जांपल लीजिए हम ये स्ट्रैटेजी यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इस साइड में हम जब ट्रेड बनाए थे तो उस उस साइड में मेरा लगभग दो परसेंट का रिस्क था एक हफ्ते का, ठीक है। और इस समय हमारा प्रॉफिट्स जो है इस साइड में लगभग लगभग तीन से चार परसेंट का प्रॉफिट होता है, तो वन इस टू का प्रॉफिट होता है। अगर हम गलत होंगे तो दो परसेंट का ही रिस्क लेंगे, अगर सही होंगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। अगर इधर एक्सपायर किया तो वो चार पाँच परसेंट भी चला जाएगा, ठीक है। तो मेन इसमें रिस्क रिवॉर्ड का है। तो पहले तो हम स्ट्रैटेजी आपको डिस्कस कर लिए कि स्ट्रैटेजी कौन कौन से आप यूज़ कर सकते हैं। पहले व्यू बनाने के बाद अब व्यू बनाना हम लोग सीख जाते हैं। तो ये तीन कैंडल हमारा बन गया, ठीक है। अब इस तीन कैंडल में हम लोग देखेंगे कि क्या एक ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है, देखेंगे तो ये बहुत छोटा सा ऑर्डर ब्लॉक बना है। यहाँ से देख सकते हैं ये जो गैप है फर्स्ट कैंडल का लो ये है, सेकंड कैंडल का हाई जो है वो ये है, ठीक है। और ये जो कैंडल, ये जो गैप है वो बहुत छोटा गैप है, ठीक है। तो इसको हम लोग कंसिडर कर भी सकते हैं और इसको हम लोग कंसिडर, मतलब इसको अगर हम अवॉइड करना चाहें तो अवॉइड भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी मेजर ट्रेंड जो है वो मेजर ट्रेंड बुलिश है और माइनर ट्रेंड जो है वो बेरिश है, ठीक है। मतलब यहाँ से हम लोग को बेरिशनेस दिखने को मिल गया है, मेजर ट्रेंड हमारा बुलिश है, तो इसका भी नॉलेज होना इंपॉर्टेंट है। अब मेजर ट्रेंड बुलिश है तो मेजर रैली जो होगा ना वो major resistance sorry major support से ही आएगा, ठीक है। तो एक आइडिया ले लेते हैं, जैसे ये हमारा अगर मेजर रैली आ रहा था तो यहाँ से मार्केट जो है वो यहाँ पे इस चैनल पे सपोर्ट लिया, ठीक है। अब इसको मेजर रैली अपसाइड की तरफ देना था तो यहीं से रैली जो है वो दे देता, ठीक है। लेकिन ये वापस से अंदर आ गया, अंदर आ गया तो क्या हो गया, इसका मतलब इसका मतलब हुआ कि अब हम लोग को इसका इसको जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अब जो है वो मेजर रैली का एक माइनर रैली एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। अब ये जो मेजर रैली है ये कहाँ से एक्टिवेट हो सकता है, वो हो सकता है कि इधर से कहीं से बॉटम बन जाए या ऐसे ऐसे मार्केट आके यहाँ से बॉटम बना दे, ठीक है। मतलब जब मेजर रैली हमारा स्टार्ट होगा तो वो कम से कम कब पता चलेगा कि मेजर रैली स्टार्ट हो गया, थोड़ा सा गेस कीजिए। वो मेजर रैली स्टार्ट जब होगा तो ये जो है ट्रेंड लाइन इसका ब्रेकआउट हो जाएगा, ये जो जो ट्रेंड लाइन है, ठीक है। तो जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ तो हमारा मेजर रैली स्टार्ट हो जाएगा और हमारा स्टार्टिंग से ही अगर रैली अगर बुलिश में है फिर हम लोग बुलिश ट्रेड्स लेने लगेंगे। लेकिन जब तक ये जो है जब तक ये हमारा सस्टेन्ड है, ये जो माइनर रैली है बेरिश, तब तक हम लोग बेरिश ट्रेड लेंगे। अगर इस ट्रेंड लाइन के पास होगा तो बेरिश ट्रेड लेंगे, इस ट्रेंड लाइन के पास होगा तो हम लोग बुलिश ट्रेड लेंगे, ठीक है। तो अगर ये दो छोटे छोटे चीज़, जैसे हम अगर सिंपल सपोर्ट रेजिस्टेंस पे आपको हम बाई करने या सेल करने बोल दें तो उसमें एक्यूरेसी आपका कम होगा, लेकिन ये छोटे छोटे चीज़ें आप ऐड कर देंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इससे एक्यूरेसी बहुत बढ़ जाएगा। सिंपल क्या देखना है, अगर माइनर रैली ये चल रहा है, मेजर रैली बुलिश चल रहा है, तो मेजर रैली फिर से कब स्टार्ट होगा, इसके ब्रेकआउट पे, ठीक है। और माइनर रैली कब तक चलेगा, जब तक इसमें प्राइस चल रहा है, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना है, हम लोग को यहाँ पे शॉर्ट मारना है और यहाँ पे हम लोग को बाई करना है, ठीक है। तो उसी बेसिस पे हमारा जो ट्रेड है वो हम लोग डिज़ाइन करेंगे, मतलब वैसा ही अपॉर्चुनिटी हम लोग फाइंड करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से ऑर्डर ब्लॉक जो था वो बहुत छोटा था, ठीक है, फिर भी हम लोग उसको मार्क कर लेते हैं, एक छोटा सा ऑर्डर ब्लॉक को। एक सेकेंड, यहाँ से एक छोटा सा ऑर्डर ब्लॉक हम लोग मार्क कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग कैंडल्स में आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, अब ये जो है छोटा सा ऑर्डर ब्लॉक है, तो इसमें मार्केट जो है हो सकता है कि ज़्यादा रिस्पेक्ट ना करे, ठीक है। अब एंट्री एग्जिट जो है ना वो आपको हम एक्सप्लेन करेंगे एक बार हमारा एक अच्छा सा ऑर्डर ब्लॉक हमको मिल जाए, ठीक है। देखते हैं, ठीक है, इस कैंडल के क्लोजिंग पे, ठीक है। अब यहाँ पे एक एक चीज़ देखिएगा, यहाँ पे यहाँ पे हमारा ऑर्डर ब्लॉक बन गया, ठीक है, छोटा सा यहाँ पे एक हमारा ऑर्डर ब्लॉक बन गया, ठीक है। एक ऑर्डर ब्लॉक हमारा यहाँ पे भी बन गया। अगर हमारा इस कैंडल का क्लोजिंग जो है वो इसके नीचे ही हुआ तो देख लेते हैं एक बार क्लोजिंग, ठीक है, इस कैंडल का क्लोजिंग जो है वो हमारा इसी के नीचे हुआ, ठीक है। अब ये जो आवरली कैंडल है वो एक बार हम लोग आवरली कैंडल से पाँच मिनट पे जाते हैं, ठीक है, ठीक है। अब पाँच मिनट पे हम लोग जब गए तो प्राइस जो है वो क्या हुआ था आवरली कैंडल में, यहाँ पे क्लोजिंग दिया, फिर यहाँ से वापस ऊपर आ गया, ठीक है। तो हमारे पास दो दो जो है आ, आप बोल सकते हैं कि हमारे पास दो ऑर्डर ब्लॉक्स थे यहाँ पे, ठीक है। कौन कौन से, ये वाला और ये वाला, ठीक है। अभी हम लोग को एंट्री कब लेना है, ठीक है, तो हम लोग को एंट्री तब लेना है जैसे देखिए पहले हम लोग अब स्विंग देखेंगे, ठीक है। ये तो हमारा हो गया, ये एक प्राइस जो है वो डाउन ट्रेंड में आ रहा है, ठीक है। तो छोटे टाइम फ्रेम पे हम लोग को एक स्विंग देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को क्या स्विंग दिख रहा है, स्विंग कहने का क्या मतलब है कि अगर सपोज कीजिए कि प्राइस हमारा, अगर सपोज कीजिए कि प्राइस हमारा इस तरीके से यहाँ पे आया होगा, ठीक है, और इस तरीके से हम लोग को हायर हाइज बना के और फिर यहाँ पे ब्रेक किया होगा इसको, ये जो है लास्ट हाई लास्ट लो को जो ब्रेक किया होगा तो ये हमारा स्विंग बनता है, और स्विंग के बाद हमारा जब ब्रेकआउट होता है तो वहाँ से हमारा एंट्री होगा। तो यहाँ पे हमको ऐसा कोई भी सिचुएशन नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है, फ्यूचर में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे हमारा एंट्री जो है वो नहीं हुआ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ऑर्डर ब्लॉक था फिर भी एंट्री नहीं हुआ, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, फिर से हम लोग ऑर्डर ब्लॉक पहचानने का ट्राई करेंगे। यहाँ से देखिए ऑर्डर ब्लॉक फिर भी है, मार्केट फिर से वहीं पे आ गया। तो अगर फिर से स्विंग बना रहा है तो हमारा एंट्री हो सकता है। देखिए अभी मार्केट धीरे धीरे स्विंग बनाना स्टार्ट कर दिया, यहाँ से नीचे आया, फिर ऊपर आया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर आया, ठीक है। तो अभी मार्केट जो है हो सकता है इस तरीके का स्विंग में जा रहा है, ठीक है। तो ये एक ट्रेंड लाइन बन गया। जैसे ही इस स्विंग को ब्रेक करेगा तो हमारा यहाँ पे बेरिश साइड का ट्रेड बन जाएगा, ठीक है। जब तक स्विंग ब्रेक नहीं कर रहा है एक छोटे टाइम फ्रेम पे, तब तक हमारा ट्रेड नहीं बनेगा, ठीक है। देख लेते हैं, ठीक है, जैसा हम लोग डिस्कस कर रहे थे वैसा ही हमारा एक स्विंग बना, ठीक है। अगर ये स्विंग ब्रेक करता है, देखिए अब यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से एक हमारा जैसे डिस्कस कर रहे थे कि एक छोटे टाइम फ्रेम पे एक छोटा सा स्विंग जो है वो बनाया, ठीक है, और लास्ट लास्ट में ब्रेक भी कर गया, लेकिन फिर गैप डाउन हो गया। तो ये हमको कैप्चर करना पॉसिबल नहीं था। हम बोल सकते हैं कि हाँ यहाँ से गैप डाउन आ गया हमारे डायरेक्शन में, मतलब आप लोग को आइडिया लग रहा होगा कि ये जो ऑर्डर ब्लॉक हम लोग बनाए हैं ना, वो कितना बहुत कितने अच्छे तरीके से एक रेजिस्टेंस जैसा बिहेव कर रहा है, ठीक है। आप लोग नॉर्मली जो रैंडम रैंडमली सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाते हैं उससे बहुत बेटर एक ऑप्शन है ये ऑर्डर ब्लॉक्स। ऑर्डर ब्लॉक्स बना दिए, अब मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है, तो हम लोग को जब भी एक अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो बहुत ईजिली हम लोग वहाँ से शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब शॉर्ट करने के लिए या आप जो स्ट्रैटेजीज बताए हैं वो आप कर सकते हैं, और आपके पास क्या ऑप्शन है, आपके पास ऑप्शन ये भी है कि हम लोग एक सिंपल एक कॉल भी ले सकते हैं, या हम लोग सिंपल एक फ्यूचर्स लेके और इन द मनी का पुट भी ले सकते हैं, ठीक है, जिसमें रिस्क जो है वो डिफाइन रहेगा चार हज़ार का, और अगर मार्केट हमारे डायरेक्शन में दो तीन परसेंट चला गया तो बहुत अच्छा रिजल्ट चला जाएगा, ठीक है। तो स्ट्रैटेजीज का कमी नहीं, हम लोग को सिर्फ एक सिस्टम पहले बनाना। तो अभी गैप डाउन हो गया, तो गैप डाउन में तो कुछ नहीं कर सकते, तो हम लोग फिर से वन, वन आवर पे जाते हैं, ठीक है। अब वन आवर पे जाते हैं, अब प्राइस जो है वो अपने लोअर चैनल के, यहाँ पे जो लोअर चैनल है इसके आसपास आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ से शॉर्ट करना तभी आ, सही होगा जब यहाँ से अच्छे तरीके से मार्केट ब्रेक करके क्लोजिंग दे दे, ठीक है। लेकिन फिर भी हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब बताइए क्या यहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है। इसको चलिए हम लोग हटा देते हैं, पुराना हो गया, ठीक है। अब हम लोग न्यू बनाएंगे ऑर्डर ब्लॉक। ऑर्डर ब्लॉक कौन सा बना है, ठीक है, यहाँ पे देखिए ये कैंडल, सॉरी ये हमारा फर्स्ट कैंडल, ये सेकंड कैंडल, ये थर्ड कैंडल, ठीक है। तो क्या इसके बीच में गैप है? इसका हाई, एक सेकंड, और इसका हाई, ज़्यादा गैप नहीं है, ठीक है। तो हम लोग इसको अवॉइड करेंगे। नया कोई एक ऑर्डर ब्लॉक बनता है तो देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से एक बहुत छोटा ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है, बहुत छोटा सा ऑर्डर ब्लॉक हम लोग को बना है, देखिए ये वाला। क्यों? क्योंकि ये जो हमारा कैंडल इसका हाई और ये जो कैंडल इसका लो, इसके बीच में गैप है, ठीक है। मतलब ये जो रैली आया है जिस कैंडल में, वो लास्ट कैंडल के हाई और प्री और फ्यूचर वाले कैंडल के लो के बीच में गैप बना रहा है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मार्केट इस कैंडल के क्लोजिंग पे इस कैंडल के क्लोजिंग पे हमारा एक बना दिया, मतलब इस कैंडल क्लोजिंग पे हमारा एक, एक ऑर्डर ब्लॉक कंफर्म हो गया, ठीक है। अब हम लोग पाँच मिनट पे जाते हैं, ठीक है। प्लस हमारे पास ये जो यहाँ पे जो यहाँ पे मेजर माइनर जो रैली चल रहा था बेरिश, वो भी लोअर बैंड पे चल रहा है, जहाँ से बुलिशनेस होने का चांस जो है वो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग पाँच मिनट पे जाएंगे और पाँच मिनट पे जाने के बाद देखेंगे कि क्या हमारा एक जो स्विंग है वो ब्रेक हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो ये ऑर्डर ब्लॉक था, ऑर्डर ब्लॉक होने के बाद मार्केट यहाँ से बार बार यहाँ से बार बार सपोर्ट ले रहा है, ठीक है, बार बार सपोर्ट ले रहा है। अब हमारा स्विंग इसमें कौन सा है, यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। यहाँ पर हम लोग को सिंपल सा एक स्विंग जो है वो दिख रहा है, कौन सा, एक सेकेंड, ठीक है। यहाँ से देखिए market bearish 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 आ रहा था, उसके बाद मार्केट जो है वो लोअर हाई बनाया, फिर लोअर हाई बनाया, और यहाँ से अब जो है ना, यहाँ से जो है अगर लोअर हाई बनाता तो अच्छा बात है, नहीं बनाता है तो ये एक हमारा स्विंग हो गया, ठीक है। ये एक छोटा सा स्विंग हो गया, कप एंड हैंडल टाइप, ठीक है। तो अगर इस स्विंग को यहाँ से हम लोग अगर ट्रेंड लाइन मार्क कर दें, ठीक है, अगर इस स्विंग को मार्केट ब्रेक कर देता है तो हमारा बुलिश जो है वो व्यू, मतलब बुलिश जो है वो एंट्री हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। आज कौन सा दिन चल रहा है, थर्सडे चल रहा है, तो थर्सडे का अगर हमको बनाना है तो नेक्स्ट वेडनेसडे के एक्सपायरी का हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर ब्रेक करता है तो हम लोग बनाएंगे, पाँच मिनट पे ब्रेक करके अच्छे से क्लोजिंग कर दे, उसके बाद हम लोग बना देंगे, ठीक है। कम से कम डे हाई को तोड़े, यहाँ पे फिफ्टी वन थाउजेंड को, फिफ्टी वन थाउजेंड को तोड़ दे तो बहुत अच्छा कंफर्मेशन हम लोग को मिल जाएगा, ठीक है। अब जैसे डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज हम लोग बनाते हैं, डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज का व्यू बनाते हैं, तो रैंडम ट्रेड्स लेते हैं, बुलिश बुलिश लेना है या बेरिश लेना है, रैंडमली हम लोग डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो कम से कम ये चीज़ सीखने के बाद आपका रैंडमनेस जो है वो चला जाएगा, ठीक है। तो मार्केट क्लोज हो गया, फिर गैप डाउन खुला, ठीक है। एक सेकेंड बस स्टॉप करते हैं और एक बार हम लोग आवरली पे जाते हैं, देखते हैं आवरली पे क्या फिर से बना है, ठीक है। गैप डाउन खुला, अभी भी हमारा जो ऑर्डर ब्लॉक है वो वहीं पे है, उस ऑर्डर ब्लॉक का जो है ना हमारा ब्रेक होना चाहिए, ठीक है। देखते हैं, ठीक है। ऑर्डर ब्लॉक से फिर से मार्केट गैप डाउन खुला, तो गैप डाउन से वहाँ से अब रेजिस्टेंस लेना स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। लेकिन हमारा व्यू है कि मार्केट अपने लोअर बैंड पे है और वहाँ से बुलिशनेस होना चाहिए, तो इस हाई का हम लोग वेट करने का, ब्रेक करने का वेट कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग आवरली पे जाके फास्ट करते हैं, ठीक है, ये हमारा ब्रेक हो गया। अब अब देखिए यहाँ से फाइव मिनट पे जाएंगे आपका, तो इस कैंडल में हमारा कहीं ना कहीं एंट्री हो गया होगा, ठीक है। फ्राइडे को हमारा एंट्री होगा और वेडनेसडे तक हमारा जो है वो प्रॉफिट जो है वो आ जाएगा, ठीक है। अब बीच बीच में ये बहुत सारे ऑर्डर ब्लॉक्स बनाते जा रहा है। देखिए यहाँ पे भी एक छोटा ऑर्डर ब्लॉक बनाया, ठीक है, यहाँ पे भी एक छोटा ऑर्डर ब्लॉक बनाया, ठीक है, यहाँ पे भी एक छोटा बनाया। अगर ये क्लोज हो जाता है तो देखते हैं, ठीक है, क्लोज हो गया। यहाँ पे भी ऑर्डर ब्लॉक बनाया, प्लस एक छोटा सा यहाँ पे भी बनाया, मतलब ये सपोर्ट बनाते जा रहा है, ठीक है, सपोर्ट इस बनाते जा रहा है। तो इसका मतलब हो सकता है कि अगर ये गैप्स बहुत कम कम है, गैप्स बहुत ज़्यादा होते हैं तो बहुत मेजर सपोर्ट बनाता है, ठीक है। देखते हैं, लेकिन गैप अप हुआ, मार्केट यहाँ तक बहुत अच्छा खासा चला गया, ठीक है। ट्यूसडे को फिर फॉल आया और वेडनेसडे तक हमारा एक्सपायरी है, तो वेडनेसडे को हमारा एक्सपायर होगा, तो यहाँ पे हमारा एंट्री हुआ है। कहीं भी इधर एक्सपायर हुआ तो हम लोग को बहुत अच्छा प्रॉफिट होना ही होना है, ठीक है, क्योंकि हमारा स्ट्रैटेजी ही ऐसा है, हम लोग को बड़ा मूव नहीं चाहिए। अब जो फ्यूचर्स में कर रहे हैं, कॉल्स लेके बैठे हैं, उनको इस मूव में फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन हम लोग जो Option Selling में हेज्ड स्ट्रैटेजीज करते हैं उसमें बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। यही एडवांटेज है Option Selling में हेज स्ट्रैटेजीज करने का। हम लोग डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज भी करेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से करेंगे, क्योंकि हम लोग को हेज्ड स्ट्रैटेजीज बनाना आता है, ठीक है। चलिए अब जैसे हम लोग बीच में बहुत सारे चेक कर सकते हैं ऑर्डर ब्लॉक्स आया नहीं आया, ठीक है, लेकिन हमारा ट्रेड अगर चल रहा था तो हम लोग फिर बेटर है कि ना देखें तो अच्छा है, ठीक है। तो हमारा यहाँ से यहाँ से अगर हम बात करें तो वन परसेंट का मूव हमको बैंक निफ्टी में मिला है, जो कि अगर हम स्टार्टिंग में आपको जो बताए थे बुलिश आयरन कॉन्डो टाइप बनाते हैं तो मिडल में लगभग एक्सपायर होगा, ठीक है, तो बहुत अच्छा इसमें प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। अब बीच बीच में बहुत सारे ऑर्डर ब्लॉक्स बने हैं, ठीक है, यहाँ बना है बहुत बड़ा ऑर्डर ब्लॉक, मतलब ये बहुत मेजर रेजिस्टेंस हो सकता है, ठीक है, यहाँ एक मेजर रेजिस्टेंस बना, ठीक है, प्लस उसके बाद हमारा एक यहाँ पे भी बना, ये मेजर एक सपोर्ट हो सकता है, ठीक है, तो बहुत सारे हमारा बना, लेकिन ये हमारा पुराना हो गया और ये हमारा ऑर्डर ब्लॉक नया हो गया, तो इसको हम लोग ज़्यादा प्रेफर करेंगे, ठीक है। अब हमारा ऑर्डर ब्लॉक के हिसाब से ये जो है एक रेजिस्टेंस है। पहले तो हमारा ट्रेड यहाँ बन गया, अब हमारा रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस के आसपास हम लोग को फिर से छोटे टाइम फ्रेम पे जाके और देखना है कि क्या स्विंग जो है वो ब्रेक हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो अभी तक स्विंग जो है वो नहीं बना, ठीक है। अभी जैसे यहाँ पे बना था लेकिन हमारा उस समय ट्रेड चल रहा था, तो हम लोग अब देखेंगे कि स्विंग बनता है या नहीं, ठीक है। चलिए, तो स्विंग कैसा बनना चाहिए? स्विंग जैसे अगर इस तरीके से मार्केट मूव कर रहा है तो एक स्विंग बनाए और यहाँ से ब्रेक कर दे तो हमारा वो स्विंग कहला जाएगा और वहाँ से हम लोग बेरिश ट्रेड ले लेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बड़ा ऑर्डर ब्लॉक था, मतलब बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है वहाँ पे, ठीक है। चलिए एक स्विंग बनाए, अगर स्विंग नहीं बनाता मार्केट फॉल कर जाता है तो हम लोग उसको छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसको फास्ट करते हैं थोड़ा सा। स्विंग ठीक है, चलेगा। अभी लोअर लो बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग कंसिडर करना चाहते हैं तो इसको स्विंग कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ से ये ब्रेक किया, प्लस ये ब्रेक किया, इसको भी कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। मतलब स्विंग जो है वो बनाया और यहाँ से दो दो बार हम लोग को अपॉर्चुनिटी दिया वापस से शॉर्ट करने का, ठीक है। अब यहाँ से हमारा ट्रेड बनता है थर्सडे को, तो फिर से वेडनेसडे तक अगर चलता है तो हमारा अच्छा खासा फिर से एक गैप डाउन हो गया और हमारे डायरेक्शन में ही मार्केट मूव कर रहा है, ठीक है। फिर से गैप डाउन हो गया, ठीक है। तो ये भी ट्रेड जो है वो सक्सेस कर गया, ठीक है। अब फिर से ऑर्डर ब्लॉक हम अगर देखें तो फिर से ऑर्डर ब्लॉक कहाँ है? ये यहाँ पे हम लोग को ऑर्डर बना, ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है। इस कैंडल में, इस कैंडल में सबसे बड़ा मूव आया है और इस कैंडल तक हमारा ये ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है। सेम तरीके से यहाँ पे भी एक ऑर्डर ब्लॉक बना है, देखिए इस कैंडल में, ठीक है। मतलब ये वाला जो कैंडल है यहाँ पे भी एक ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है। तो देखते हैं, ठीक है। अब ये वापस से जब जब मार्केट यहाँ पे आएगा तब तक वहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। यहाँ से देखिए क्या हो रहा है, पहली बार ऑर्डर ब्लॉक ये बनाया, दूसरी बार ऑर्डर ब्लॉक ये बनाया। अब मार्केट गैप अप खुला लेकिन फिर से नीचे, मार्केट ऊपर जा रहा है फिर से नीचे, मार्केट ऊपर जा रहा है फिर से नीचे, ठीक है। ये जब ब्रेक हो जाएगा, ये जब ब्रेक हो जाएगा और क्लोज हो जाएगा ब्रेक करके आवरली कैंडल पे, तब ये ऑर्डर ब्लॉक जो है वो हम लोग, मतलब ये फिर इनवैलिड हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑर्डर ब्लॉक फिर हम लोग हटा देंगे, ठीक है। क्लियर है। तो अभी हम लोग फिर से आगे देखते हैं, ठीक है। अब ये ब्रेक हो गया, गैप डाउन हो गया, मतलब क्या हुआ, ब्रेक हो गया। तो गैप डाउन पे ब्रेक हो गया तो फिर इस ऑर्डर ब्लॉक का कोई वैलिडिट्स वैलिडिटी नहीं है, ठीक है, खत्म हो गया। यहाँ पर हम लोगों को अगर छोटा ट्रेड मिलना था तो मिल जाता, जैसे यहाँ से 300 पॉइंट का, ठीक है, मतलब point five point seven percent का हमारा ट्रेड जो है वो मिल रहा था, ठीक है। यहाँ से 300-400 पॉइंट का, मतलब छोटे-छोटे ट्रेड्स मिल रहे थे। उसका रीज़न क्या है, अगर सपोज कीजिए कि हम सिर्फ ऑर्डर ब्लॉक्स पे काम करें तो हम लोगों को कन्फ्यूज़न होगा कि क्यों ऐसा हुआ कि यहाँ से हमारा ऑर्डर ब्लॉक बना, यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक बना तो हमको इतना बड़ा टारगेट मिला 1900 पॉइंट का, और यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक बना तो हम लोगों को सिर्फ 200 पॉइंट का टारगेट मिला। ऐसा क्यों हो रहा है? वो हो रहा है इस चैनल की वजह से, क्योंकि मार्केट जो है वो सिर्फ ऑर्डर ब्लॉक पे छोटे टाइम फ्रेम पे काम कर रहा है, मेजर टाइम फ्रेम पे तो ये अपने चैनल को फॉलो करेगा ना। तो जब आपको चैनल्स के बारे में भी पता रहेगा तब आपका एक्यूरेसी और बेटर हो जाएगा। और यहाँ से आप लोग ट्राई करेंगे कि बुलिश ट्रेड लेने का ट्राई करेंगे, क्योंकि अब ये अपने चैनल के बहुत पास में है, तो यहाँ पे हम लोग बुलिश ट्रेड लेने का ट्राई करेंगे या बेरिश लेंगे भी तो हम लोग छोटे-छोटे ट्रेड्स लेंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखते हैं फिर से हमारा ऑर्डर ब्लॉक बना है, फिर से यहाँ पे हमारा ऑर्डर ब्लॉक बना है ये वाले ग्रीन कैंडल में, ठीक है। फिर से आगे हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। अब ये प्राइस हम लोग को यहाँ पे इंपॉर्टेंट है देखना, क्योंकि यहाँ पे अगर एसएल हिट हुआ होगा तो फिर हम लोग को एसएल भी सीखने को मिलेगा। तो ये ऑर्डर ब्लॉक जब बना था तो हम लोग का क्या रूल है, रूल है हमारा कि ऑर्डर ब्लॉक के पास आता है जब प्राइस तो एक स्विंग बनाना चाहिए और उसके बाद उस स्विंग को मार्केट को ब्रेक करना चाहिए, तो हम लोग को एंट्री लेंगे। लेकिन क्या यहाँ पे स्विंग बना? यहाँ पे स्विंग नहीं बना, ठीक है। तो ये मार्केट स्विंग बनाया नहीं, बहुत ईजिली यहाँ से उसको नीचे तोड़ दिया। तो जैसे ही उसको तोड़ दिया तो फिर ये ऑर्डर ब्लॉक का वैलिडिटी ख़त्म हो गया, ठीक है। ये ऑर्डर ब्लॉक का वैलिडिटी ख़त्म हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑर्डर ब्लॉक कौन सा बना? नेक्स्ट ऑर्डर ब्लॉक हमारा बना यहाँ पे, ठीक है। ये ऑर्डर ब्लॉक हमारा न्यू बना, ठीक है। आ, उसके अलावा अगर बात करें तो एक और ऑर्डर ब्लॉक बना हम लोग को यहाँ पे छोटा सा, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे देखिए प्राइस जो है वो गैप अप खुल के डायरेक्टली हमारे ऑर्डर ब्लॉक के रीजन में ओपन हुआ, ठीक है। तो देख लेते हैं, यहाँ पे प्राइस ओपन हुआ डायरेक्टली, डायरेक्टली हमारे ऑर्डर ब्लॉक के पास में ओपन हुआ, ठीक है, एग्जैक्टली यहाँ पे, ठीक है। तो अब हमारा जैसे ही यहाँ पे बुक ओपन हुआ तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हमको एक स्विंग बनाना चाहिए, फिर ब्रेक करना चाहिए, ठीक है। तो क्या यहाँ पे स्विंग बनाया? नहीं बनाया, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ पे एंट्री करने का मौका ही नहीं मिला, क्योंकि हम लोग इंट्राडे ट्रेड नहीं कर रहे हैं, हम लोग तो पोजिशनल ट्रेड कर रहे हैं। अब जो इंट्राडे कर रहा है उसको भी, उसके लिए तो ईजी हो गया, क्योंकि इंट्राडे में वो एक मिनट पे जाके यहाँ पे स्विंग लो जैसे ही ब्रेक करेगा तो ले लेगा, और ये जो ऑर्डर ब्लॉक है ये अब सपोर्ट जैसा भी काम करेगा, क्योंकि इसको पहले से ही मार्केट गैप अप से ब्रेक कर चुका है, ठीक है। तो ये चलो हमारा स्विंग बना ही नहीं, तो यहाँ पे यहाँ पर ट्रेड जो है वो बना ही नहीं, ठीक है। तो फिर आवरली पे जाते हैं और नया ऑर्डर ब्लॉक देखेंगे, ठीक है। अब हम आवरली पे बता रहे हैं, इसको आप लोग, आप लोग इजीली इसको छोटे टाइम फ्रेम्स पे भी देख सकते हैं, ठीक है। अब हमारा ध्यान से देखिएगा, अब हमारा यहाँ से इसको हम लोग इस ऑर्डर ब्लॉक को डिलीट करते हैं, इस ऑर्डर ब्लॉक को भी डिलीट करते हैं, ठीक है। तो मार्केट गैप अप खुला, तो क्या यहाँ पे भी ऑर्डर ब्लॉक बना है? ये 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 सपोज कीजिए ये फर्स्ट कैंडल, इसका हाई और इसका लो, तो यहाँ पे भी हमारा एक ऑर्डर ब्लॉक बना है, ठीक है। कैसे बना है एक बार एक्सप्लेन कर देते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट कैंडल, ये सेकंड कैंडल, ये थर्ड कैंडल, थर्ड कैंडल का लो फर्स्ट कैंडल का हाई के बीच में गैप है, ठीक है। तो ये हमारा ऑर्डर ब्लॉक बना है। तो हमारा जो पहले ऑर्डर ब्लॉक बना था वहाँ पे एंट्री नहीं मिला, ठीक है। इस गैप अप पे हम लोग को एंट्री नहीं मिला, ठीक है। और प्राइस जो है वो वापस से नीचे आ गया, ठीक है। क्या हुआ, गैप अप पे एंट्री नहीं मिला क्योंकि हम लोग पोजिशनल ट्रेडर्स हैं। अब मार्केट जो है वो गैप अप पे एंट्री नहीं दिया और वापस गैप अप बनाने से इसका एक न्यू ऑर्डर ब्लॉक जो है वो क्रिएट हो गया और प्राइस जो है फिर वापस से अपने न्यू ब्लॉक में, एक सेकेंड, प्राइस जो है वो वापस से अपने ऑर्डर ब्लॉक के नीचे आसपास आ गया, ठीक है। अब क्या हमारा स्विंग बना है, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मार्केट यहाँ से एक इस तरीके का स्विंग बनाया है और फिर जो है बहुत प्रॉपरली उसको ब्रेक किया, ठीक है। क्या किया है, उसको बहुत प्रॉपरली यहाँ से इस कैंडल में ब्रेक किया है। तो इस कैंडल में हमारा एंट्री होगा और इसी कैंडल में हमारा जो है ये अभी करंट ट्रेड जो चल रहा है मेरा, ये करंट ट्रेड जो है वो इसी कैंडल में चल रहा है। सोलह तारीख को, सिक्सटीन्थ को हम लगभग इसमें ट्रेड बनाए थे आफ्टर कंफर्मेशन 11:30 के आसपास, ठीक है। तो आवरली कैंडल में जाते हैं और आवरली कैंडल में हमारा इस कैंडल में जैसे ही आ, मतलब यहाँ से एग्जैक्टली बहुत अच्छा सपोर्ट लिया है और हमारा यहाँ से एंट्री दिया, ठीक है। और 16 से लेके अभी तक जो है वो हमारा मार्केट जो है वो <clears throat> बुलिश ही है, ठीक है। तो ये ऑर्डर ब्लॉक I guess थोड़ा बहुत आपको समझ में आ गया होगा, वीडियो को रिपीट भी देखिएगा। और दो और छोटे छोटे मोटे एग्जांपल हम लोग फिर से डिस्कस कर लेते हैं, बहुत अब की बार थोड़े से पास्ट में जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कि ये हमारा अभी जो ट्रेड है वो कैसे चल रहा है, ठीक है, क्लियर है। अभी न्यू ऑर्डर ब्लॉक कौन सा बना है, अभी न्यू ऑर्डर ब्लॉक बना है हमारा यहाँ पे, ठीक है। अभी न्यू ऑर्डर हमारा यहाँ पे बना है, ठीक है। तो अगर प्राइस जो है वो यहाँ पे आता है तो फिर से सपोर्ट ले सकता है, लेकिन अगर इसको ब्रेक कर दिया तो फिर मार्केट जो है वो बेरिश भी हो सकता है, ठीक है। तो क्लियर है। प्लस यहाँ पे एक और छोटा सा ऑर्डर ब्लॉक बना है।
ठीक है। तो आप लोग को तीन तीन सपोर्ट दिख रहा है। अब ये जो है ज़्यादा रिस्पेक्ट होगा और ये अब थोड़ा सा पुराना हो गया, ठीक है। चलिए तो हम लोग पास्ट में जाते हैं, ट्वेंटी छोटे टाइम फ्रेम्स पे हम लोग नहीं जा पाएंगे क्योंकि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे इतना बड़ा डेटा आप लोग को नहीं मिलेगा, मतलब इतना दूर का डेटा नहीं मिलेगा क्योंकि आवरली पे मिल रहा है लेकिन उस पर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो डायरेक्टली हम लोग कहीं भी रैंडमली जाते हैं, ठीक है। एक सेकेंड, लास्ट लग रहा है यहीं पे जा पाएंगे। चलिए तो हम लोग थोड़ा सा फास्ट एनालिसिस करेंगे, वीडियो बहुत बड़ा हो गया होगा तो फास्ट आप लोग को जल्दी जल्दी नोटिस कीजिएगा। स्पीड थोड़ा सा हम लोग कम करते हैं और नोटिस कीजिएगा कि क्या हमारा ऑर्डर ब्लॉक बन रहा है, ठीक है। बीच में मेरे से मिस भी हो जा हो सकता है, लेकिन क्योंकि हम लोग फास्ट चल रहे हैं तो आप लोग मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑर्डर ब्लॉक बन गया, कहाँ बना, यहाँ पे, ठीक है, हमारा यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक बन गया। अब हम लोग बुलिश साइड का प्ले करना ट्राई करेंगे अगर मार्केट जो है वो इसके ऊपर क्लोज करता है तो, ठीक है। प्लस हमको एक बड़ा व्यू भी मार्केट का होना जरूरी है। मार्केट जो है वो बड़े रेंज में, अब लोग जल्दी से आपको हम कंक्लूड करें तो बड़े रेंज में जो है मार्केट एक बुलिश टू साइडवेज मार्केट है, ठीक है। मतलब यहाँ से एक मार्केट साइडवेज एक चैनल में घूम रहा है, ठीक है। तो इसका अभी अभी हम लोग करंट चैनल कौन सा था, करंट चैनल हमारा करंट एग्जांपल में डाउनवर्ड चैनल था और मेजर चैनल हमारा अपवर्ड था, ठीक है। तो वो आपको एक्सप्लेन किए थे। सेम इसमें क्या है, इसमें हमारा जो चैनल है वो हॉरिजॉन्टल चैनल है, मतलब यहाँ से मार्केट सपोर्ट ले रहा है, यहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है, तो ये इस तरीके से मूव करेगा। तो हम लोग यहाँ पे जो है ना ट्राई करेंगे कि बुलिश ही ट्रेड लें, ठीक है, बेरिश ना लें, क्योंकि वो अपने लोअर चैनल पे चल रहा है, ठीक है। तो अब बुलिश ट्रेड हम लोग लेंगे, इसका हम लोग को आइडिया लग गया कि हम लोग को बुलिश ही ट्रेड लेना है। अब हम लोग थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ से एक और हम लोग को एक ट्रेंड लाइन दिख रहा है यहाँ से, कौन सा, ये, ठीक है। अगर प्राइस इसको ब्रेक किया है अभी तो बुलिश जो है वो हम लोग को इंडिकेशन मिल गया कि यहाँ से बुलिश हो सकता है, ठीक है। अगर इसको सस्टेन नहीं कर पाता है तो हम लोग एंट्री नहीं लेंगे, ठीक है। देखते हैं हमारे ऑर्डर ब्लॉक के आसपास आता है या नहीं प्राइस, ठीक है। अगर आएगा, देखिए हमारे ऑर्डर ब्लॉक के आसपास आ गया प्राइस। अब हम लोग छोटे टाइम फ्रेम पे जाने का ट्राई कर सकते हैं, लेकिन हो नहीं पाएगा क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री चल रहा है, ठीक है। तो अलाउ नहीं करेगा, सही बात है, पाँच मिनट का डेटा नहीं है ट्रेडिंग व्यू के पास, ठीक है। तो यहाँ से थोड़ा सा हम लोग आवरली पे ही समझने का ट्राई करेंगे। यहाँ से क्या हुआ, पहले मार्केट यहाँ आया, फिर ब्रेक किया और फिर यहाँ से ऊपर जाने का ट्राई किया। तो एक स्विंग का बात करें तो हमारा स्विंग जो है वो इस तरीके का स्विंग बना, ठीक है। स्विंग किस तरीके का बना, यहाँ पे इस तरीके का हमारा स्विंग बना। छोटे टाइम फ्रेम पे हो सकता है दूसरा स्विंग बने, तो स्विंग का यहाँ पे ब्रेकआउट भी आया, ठीक है, लेकिन गैप अप से आया, ठीक है। तो हम लोग को गैप अप वाला ब्रेकआउट नहीं चाहिए, हम लोग को करंट चाहिए, ठीक है। अब क्या हुआ, अभी प्राइस यहाँ पे आया, छोटे टाइम फ्रेम पे भी स्विंग बनाया नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे स्विंग बनाया लेकिन गैप अप से तोड़ा, यहाँ पे स्विंग बन, बनाया है नहीं और नीचे तोड़ गया, तो फिर इस ऑर्डर ब्लॉक का वैलिडिटी खत्म और यहाँ पे हम लोग को एंट्री भी नहीं मिला, ठीक है। अब न्यू ऑर्डर ब्लॉक कौन सा दिख रहा है आपको? न्यू ऑर्डर ब्लॉक हम लोग को बहुत अच्छे तरीके से दिख रहा है ये वाला, ठीक है। अब हम लोग को न्यू ऑर्डर ब्लॉक मिल गया। अब अगर हम सिर्फ बुलिश ट्राई कर रहे हैं तो एक मेजर यहाँ पे सपोर्ट भी ड्रॉ कर लीजिएगा कि ये मेजर सपोर्ट है फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड के आसपास। तो सिर्फ हम लोग बुलिश ट्राई कर रहे हैं तो इसके ऊपर ही हम लोग ट्रेड लेंगे, इसके नीचे हम लोग ट्रेड नहीं लेंगे, और इसके नीचे हम लोग छोटा मोटा ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर आता है वापस ऑर्डर ब्लॉक में तो हम लोग एंट्री लेने का ट्राई करेंगे, ठीक है। तो ये नहीं आया, चलता चला गया, चलता चला गया, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे न्यू ऑर्डर ब्लॉक्स जो है वो हमारा बनते चले गए, जैसे ये ऑर्डर ब्लॉक, ठीक है, यहाँ से ये वाला, ठीक है। अब आपको छोटे टाइम फ्रेम पे जाकर देखना पड़ेगा कि ये जो ऑर्डर ब्लॉक बनाया और मार्केट जब फिर से ऊपर आया तो क्या यहाँ पे स्विंग बनाया था। अगर स्विंग बनाया था और ब्रेक किया नीचे की तरफ तो यहाँ पे फिर से हमारा एक एंट्री छोटे टारगेट के लिए बन गया, क्योंकि मार्केट एक सपोर्ट पे चल रहा है, ठीक है। चलिए ठीक है, ऑर्डर ब्लॉक रिसेंटली चलेगा, ठीक है। हम लोग को बुलिश ऑर्डर ब्लॉक चाहिए, अभी इसको हम रहने देते हैं, ठीक है। बुलिश ऑर्डर ब्लॉक मिला क्या, ठीक है, यहाँ से हम लोग को एक बुलिश ऑर्डर ब्लॉक मिला, ये छोटा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा बना। इस कैंडल में और इस कैंडल में अगर सपोज कीजिए इस कैंडल में और इस कैंडल में अगर स्विंग बना होगा छोटे टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पे हमारा ब्रेक करने पे एंट्री भी हो सकता है, ठीक है, ठीक है। और आ, हमारा एंट्री अगर हुआ, एक सेकेंड रुक जाओ, एक सेकेंड, एंट्री हुआ फ्राइडे को तो हमारा एक्सपायरी तक प्राइस जो है वो ऊपर ही रहा, तो ये हमारा प्रॉफिटेबल ट्रेड बन गया, ठीक है। क्योंकि इसमें ज़रूर छोटे टाइम फ्रेम पे, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे स्विंग बना होगा, डोजी कैंडल बना है तो स्विंग ज़रूर बना होगा, ठीक है, इसीलिए डोजी बना है। और यहाँ पे हमारा एंट्री हो गया, ये सक्सेसफुल हो गया। अब नेक्स्ट हम लोग को सिर्फ अब बुलिश में ही देखना है, क्योंकि हम लोग अब आ, उस पे हैं, ठीक है। अब फिर से गैप बनाया मार्केट, गैप की वजह से फिर से हमारा एक ऑर्डर ब्लॉक बन गया यहाँ पे, ठीक है, फिर से ऑर्डर ब्लॉक बन गया।
अब यहाँ से जब मार्केट फिर से ऑर्डर ब्लॉक पर आया, ठीक है, तो ये एक एंट्री हम लोग को मिला होगा, ये वाला, ठीक है, ये एक एंट्री मिला होगा, यहाँ पे ब्रेक भी हुआ, यहाँ पे एंट्री भी हुआ होगा हमारा, और यहाँ से हमारा व्यू जो है, सॉरी हाँ थर्सडे चल रहा है, तो अगर सेम एक्सपायरी का आप लिए होंगे तब तो कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट एक्सपायरी का लिए होंगे तो ये अभी हमारा ट्रेड जो है वो लॉस में चल रहा है, ठीक है। तो लॉस में चल रहा है तो देखते हैं कि क्या एक्सपायरी तक प्रॉफिट में आता है, थर्सडे तक, ठीक है, नहीं आता, मतलब जहाँ एंट्री हुआ था उसके नीचे ही है, ये हमारा ट्यूसडे आ गया, थर्सडे हमारा यहाँ पे था तो नहीं आता, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर वीक में हम लोग को लॉस हो गया, ठीक है, क्योंकि हम लोग बुलिश ट्रेड ही बना रहे हैं अब। तो चलिए फिर से हमारा ऑर्डर ब्लॉक बना, कहाँ पे, ये में, ठीक है, ये ऑर्डर ब्लॉक बना, ठीक है, अगर आता है, प्लस एक और ऑर्डर ब्लॉक बना, ठीक है। तो हम लोग को ऑर्डर ब्लॉक, ऑर्डर ब्लॉक बनाने के बाद ना उसी पे ध्यान नहीं देना है, ठीक है, आगे भी ध्यान देना है। यहाँ से मार्केट ऑर्डर ब्लॉक के पास भी आया और यहाँ पे एक स्विंग बना के ब्रेक भी किया, ठीक है, तो यहाँ पे एंट्री हमारा हो सकता है, ठीक है। फिर से आगे बढ़ते हैं, अच्छा ये ऊपर चला गया, एक सेकेंड, फिर से गैप अप हो गया, ठीक है। तो फिर से ऑर्डर ब्लॉक बना हमारा यहाँ पे, एक ऑर्डर ब्लॉक, हाँ यहाँ भी बना, यहाँ भी बना, यहाँ भी बना, ठीक है। देखते हैं अब ये फ़ायदा है, क्या फ़ायदा है आपको समझ में आ रहा होगा। हम लोग पहले देखे हैं कि मार्केट जो है वो अपने सपोर्ट पे चल रहा है, तो सपोर्ट पे चल रहा है तो टेंडेंसी उसका ऊपर जाने को है, इसीलिए हम लोग बेरिश ट्रेड यहाँ से कम ले रहे थे और बुलिश ट्रेड यहाँ से ज़्यादा ले रहे थे, ठीक है। तो वो हम लोग कैसे फाइंड आउट किए अपने चैनल की वजह से। चैनल या तो दो ट्रेंड लाइन की वजह से बन सकता है या दो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे भी बन सकता है। मेजर जो हमारा बड़ा टाइम फ्रेम पे जो चैनल चल रहा है उस चैनल के बेसिस पे हमारा ट्रेड जो है वो बनेगा। ऑर्डर ब्लॉक आता है, मार्केट ऑर्डर ब्लॉक के पास आता है, वहाँ से अगर स्विंग ब्रेक करता है तो हमारा को एंट्री बनेगा, अगर नहीं करता तो हमारा एंट्री नहीं बनेगा, ठीक है। तो I guess हम थोड़ा सा रेलेवेंट लगे होंगे आपको, थोड़ा ये जो कॉन्सेप्ट आपको सिखाने में, ठीक है। आप लोगों को इसमें बहुत डीप बैक टेस्टिंग करना पड़ेगा क्योंकि आ, ये स्ट्रैटेजी जो है वो डायरेक्शनल के लिए है और जितना टाइम इसमें आप स्पेंड करेंगे उतना आप अंडरस्टैंडिंग इसमें आपको बढ़ते जाएगा। प्लस इसमें एक दो इंडिकेटर आप यूज़ कर सकते हैं तो इसका एक्यूरेसी और बढ़ जाएगा। हम पर्सनली एक दो इंडिकेटर यूज़ करके भी करते हैं, ठीक है। तो आप लोग को हम बोलेंगे कि ट्राई कीजिए। अब जैसे देखिए यहाँ पे क्लीन, एक बहुत क्लीन यहाँ पे हम लोग को ऑर्डर ब्लॉक बना, ठीक है, ये वाला, ठीक है। और यहाँ से हम लोग को वापस प्राइस जो है वो ऊपर भी जा रहा है, ठीक है। तो I guess ये वीडियो थोड़ा बहुत आपको रेलेवेंट लगा होगा और अभी करंट जो ट्रेड चल रहा है वो काफ़ी एक अच्छा एग्जाम्पल था। अभी हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट ट्रेड कब बनता है। हम ट्राई करेंगे कि Telegram में पोस्ट कर दें। आप अगर फ्री Telegram में ज्वाइन नहीं किए हैं तो फ्री Telegram जो है ज्वाइन कर लीजिएगा। ऑर्डर ब्लॉक के बेसिस पे अगर मार्केट बुलिश दिखा या बेरिश दिखा तो वहाँ पे हम लोग शेयर कर देंगे और जो डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी है वो भी हम वहाँ पे शेयर करते हैं, ठीक है। तो फ्री Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये जो स्ट्रैटेजी, ये जो वीडियो है काफ़ी यूनिक वीडियो हम डाले हैं और क्या ये वीडियो रेलेवेंट था आपके लिए और क्या कुछ आपको सीखने को मिला जिससे आप एक डायरेक्शनल व्यू बना सकते हैं फॉर वीकली और मंथली बेसिस, ठीक है। तो चलिए एक्सप्लेन कर देते हैं जो हमारे वर्कशॉप में हम लोग सीखने वाले हैं। तो वर्कशॉप में हम लोग मेनली सारे eighty percent, seventy to eighty percent non directional strategies पढ़ते हैं और twenty thirty percent directional strategies पढ़ते हैं, ठीक है। तो डायरेक्शनल जो है वो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि थोड़ा बहुत डायरेक्शनल में ध्यान देना भी इंपॉर्टेंट है और हम भी लास्ट छः आठ महीने से डायरेक्शनल पे ध्यान दे रहे हैं। साथ में अपने जो नॉन डायरेक्शनल है वो तो अच्छे हो ही चुके हैं, तो उन तो वो तो चलते ही रहते हैं, लेकिन ये एक आ, हर समय एक इम्प्रूवमेंट वाला पार्ट होना चाहिए आपके लाइफ में ट्रेडिंग से रिलेटेड, कि आप चलिए कोई स्ट्रैटेजी आप बहुत अच्छे तरीके से करने लगे हैं तो उसी स्ट्रैटेजी में सेटल ना होके नए नए आइडियाज़ को भी एक्सप्लोर कीजिए। ऐसा नहीं है कि पुराने स्ट्रैटेजीज को बंद कर दीजिए, बंद नहीं कर रहे हैं, सेम स्ट्रैटेजीज कर रहे हैं, लेकिन एक्सप्लोर करने से अगर हमको कुछ बेटर मिल जाता है तो हम लोग को वहाँ से थोड़ा बहुत एलोकेशन इधर करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Non directional strategies seventy to eighty percent पढ़ेंगे, जिसमें एक वीकली स्ट्रैटेजी आयरन फ्लाई डिस्कस करते हैं, जो उसका जो एडजस्टमेंट्स है वो काफ़ी यूनिक एडजस्टमेंट है जिससे कोई भी मार्केट कंडीशन में हम लोग मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। प्लस दो मंथली स्ट्रैटेजीज पढ़ते हैं नॉन डायरेक्शनल ही, ठीक है। सारे नॉन डायरेक्शनल ही होंगे, ये पहला वीडियो है मेरा डायरेक्शनल का इतना डीप, ठीक है। तो आप लोग ये मत सोचिएगा कि हम डायरेक्शनल ही करते हैं, major nine seventy to eighty percent जो है वो नॉन डायरेक्शनल ही करते हैं, ठीक है। तो दो मंथली स्ट्रैटेजीज हैं जिसमें विक्स बढ़े, मार्केट में ट्रेंड आए, ठीक है, या कोई भी प्रॉब्लम आए, मतलब विक्स इंडिपेंडेंट स्ट्रैटेजीज है, ठीक है। मंथली स्ट्रैटेजी, क्योंकि मंथली में विक्स का ज़्यादा इंपैक्ट आता है, तो हम लोग कोई भी मार्केट कंडीशन में कैसे उसको मैनेज कर सकते हैं वो हम लोग सीखेंगे। प्लस डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी सीखेंगे तीन फॉर वर्किंग पीपल। उसके बाद वर्किंग पीपल का एक वीकली स्ट्रैटेजी प्लस एल्गो भी सीखेंगे और वर्किंग पीपल का एक मंथली स्ट्रैटेजीज भी सीखेंगे। कोई अगर मैनुअल ट्रेडिंग करता है इंट्राडे में तो उसके लिए भी स्ट्रैटेजीज हैं, ठीक है, और एल्गो भी हम लोग सीखते हैं इसमें, ठीक है। प्रोसेस क्या है कि पहले आपको वीडियोस मिलेंगे कॉन्सेप्ट और स्ट्रैटेजीज के लिए, फिर लाइव क्लासेस होंगे आपके डाउट्स के लिए, और ताकि आप कुछ स्ट्रैटेजीज उसमें से मास्टर कर सकें कर सकें। और कम्युनिटी जो है हमारा WhatsApp कम्युनिटी डिस्कशन के लिए लाइव मार्केट में, और आ, बाकी जो डिटेल्स है आप लोग यहाँ से आके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें टोटल तीन चार वीकली स्ट्रैटेजीज हैं, तीन मंथली स्ट्रैटेजीज हैं और बाकी डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज हैं, ठीक है। तो आपको एक फुल आप बोल सकते हैं फुल पैकेज मिलने वाला है, प्लस कम्युनिटी है। तो इसमें अगर जो भी ऑप्शन सेलर्स सीरियस हैं तो कंसिडर कर सकते हैं आप लोग वर्कशॉप में एनरोल करने का और कुछ स्ट्रैटेजीज लाइफ टाइम के लिए मास्टर करने का, ठीक है। तो कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं, तीन लोग सिर्फ यूज़ कर सकते हैं। आज कूपन कोड राखी का, राखी तो बीत चुका है, लेकिन आज के लिए सिर्फ कूपन कोड को हम एक्टिव रखें हैं, ठीक है। तो कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा कि ये स्ट्रैटेजी कैसा लगा आपको, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.